नमस्कार दोस्तों निफ्टी बाबा चैनल पे आप सब काज स्वागत है तो सबसे पहले हम तीन स्टॉक से शुरू करते हैं पहला स्टॉक हमने दिया था सिपला सिपला में हमने कहा था 741 पे लेना है और उपर का टार्गट 748 दिया था अर वह हमें मिला इस तरह से उसमें 7-point मिले सेकर्ड़ स्टॉक था SBY SBY हमने कहा था 242 लेने पर और 246 तक गया इसमें समें हमें 3-4 पॉयंट मिले और 30 सा स्टॉक हमने विपरो दिया था विपरो हमने कहा था 353 पर लेना और 357 तक ही गया और इसमें अभी हमें 4 points इस तरह से हमें 3 stocks में 12-15 points total मिले अब Nifty 50 में हमने कहा था कि नीचे 12.940 एक strong spot का काम करेगा और जितना नीचे मिले वहाँ से Nifty को buy करना है और उपर के target हमने screen पर दिये थे और वहीं touch किया 13029 को ही touch किया इसने तो इस तरह से 12.945 से 13.930 तक तक तकरीबन इसमें भी हमें 70.70 points का profit हुआ bank nifty में भी हमने कहा था जहां dip मिले वहाँ पर buy करना है तो वहाँ हमने 29421 का level बताया था नीचे तो वहाँ से मिला और उपर 29678 तक गया तो इस तरह से इसमें भी हमें 200 points कम से कम मिले तो इस तरह से जो कल के लिए जो पहला stock है वो है Amboja Cement अमजा Cement ने ये देखिए 10 dema पे से sport ले रहा है ये जो lines देख रहे हैं आप वो 10 dema से sport ले रहा है और उपर की और जा रहा है और इसमें आप देखेंगे ये U10 भी बना रहा है और इस तरह से 263 के उपर हमने buy करना है और अगर 260 पर भी मिले तो buy करना है 260 के तक्रीबन 258 का stop loss लगाना है और 260 के pass buy करना है और उपर के target 263, 267 और 272 के रहेंगे उसके बाद जो अगला है वो है bank nifty अब bank nifty में हमने क्या करना है ध्यान से देखिए bank nifty में आपने पहले भी देखा है और हमने पहले भी पिछले week में बताया है कि 2300, 28700 एक strong sport का काम कर रहा है और 28700 के पास जितना भी आपको bank nifty मिले तो buy ही करना है और उपर के target आपकी screen पर है और नीचे की और 28700 तूटे तो फिर नीचे की put buy करना है और जब भी call लेनी है 2300 की call लो put लेनी है तो 2300 की put लो और नीचे के target आपको बताये है 28455 और 2826 और 28000 तक ही ज़्यादा से ज़्यादा bank nifty जा सकती है अगर तोटी तो पर इसके उपर जाने के chance ज़्यादा है नीचे जाने के chance सिरफ 10% ही है उपर जाने के chance 90% है तो इस तरह से उपर के जो target अभी भी खुले है तो डबल नाइन डबल फॉर तक के अगर Tuesday को bank nifty उपर गई तो 29,944 और 30,196 जो पहले भी हाई लगाया तो वहाँ तक bank nifty जा सकती है उसके बाद अगला stock है hero motocope, hero motocope चार्ट पे बहुत अच्छा pattern बना रहा है और upward है और 10 demo से भी sport लिया है 10 demo कहां पे रहा है 3031 से तो उपर 3097 के पास हमने इसे buy करना है और 3057 का stop loss लगाना है और उपर के target 3137, 3226 और 3368 तक के रहेंगे उसके बाद है put call ratio nifty की वो है 1.28 जो कोई काफी नीचे आगी है तो इससे संकेत मिल रहे है कि अब nifty के ऊपर जाने की संकेत है और अगर सिंगापूर nifty भी देखें तो 1306213055 तक है तो इस तरह से 1300 के ऊपर बनी ही है तो इससे पता चलता है कि nifty के ऊपर जाने के ही संकेत है और दूसरी तरफ यह जो foreign investors का जो data है वो भी आप देखेंगे कि इन्होंने एक बहुत बड़ी buying की है 7700 क्रों की एक सबसे बड़ी buying होगी एक दिन में मुझे लगता है और उसके साथ-साथ fi index future में भी बहुत ज्यादा positive है इससे पता चलता है कि वो index में ज्यादा positive है और index अब उपर जाएगा निफ्टी का यह संकेत दे रहा है और इससे यह भी पता चल रहा है कि जो nifty 50 के stocks हैं वहीं उपर जाएंगे यहीं कारान है कि आज मैंने nifty 50 के stocks देने की भी कोशिश की है और उसके साथ साथ index option पर भी positive है और जो इंडिया विक्स है वो minus है 19.82 यह भी एक अच्छा संकेत है निफ्टी के ऊपर जाने का अब आते हैं option chain पर option chain पर देखिए 12.824 लाग 12.925 लाग 13.020 लाग मतलग कि इस एरिये में काफी strong put writing हो रही है तो जो strong sport बन रही है वो है 12.800 से 12.900 के बीच में यह एक अच्छी strong sport है इस एरिये में जैसे निफ्टी है तो आपने buy करना है चाहे 12.900 12.850 12.800 और कल आपने देखा कि 12.950 तक को भी इसने काफी respect दी है और उदर जो call writing हो रही है वो है 13.000 पर 13.100 और 13.200 यह इस एरिये में इससे बता चलता है जो expiry होगी वो 13.000 से 13.200 के बीच में होने के chance बन रहे हैं और सबसे ज़्यादा जो call writer कठा हुआ है वो हुआ है 13.100 पर इससे बता चलता है कि जो expiry 13.101 रिजिस्टन्स लेगा expiry का expiry छोटी है Thursday नजदी की है Wednesday Wednesday और Thursday Tuesday Wednesday Thursday तीन दीन हमें मिल रहे हैं सिर्फ ट्रेडिंग के तो इस तरह से 13.101 स्ट्रोंग रिजिस्टन्स का काम करेगा और 13.801 स्ट्रोंग स्पोर्ट का तो 12.800 के पास जितना मार्की टाय तो भाय करना है और 13.100 के पास हमने प्रॉफिट बुक करना है अब आते हैं चार्ट पर चार्ट पर आप देखेंगे कि 10 देमा वर सही निफ्टीन प्रॉंग स्पोर्ट ले रहा है 12.890 12.850 12.850 और 12.890 पर 10 देमा और 10 एमा है और इस तरह से नीचे की स्पोर्ट काफी स्ट्रोंग है एक तो पुट राइटिंग हो रही है दूसरा 10 डेम है 10 एम है और उपर के जो रिजिस्टेंस है वो 13100 है उसके हिसाब से 13083 चार्ट के हिसाब से 13083 एक स्ट्रोंग रिजिस्टेंस का काम करेगा और जितना भी नीचे निफ्टी मिले हमने बाय करना है जहां पर भी आए जैसे 12 205 पर आए तो बाय कीजिए 12940 पर आए तो बाय कीजिए इन किसी भी लेवल पर करना है तो बाय ही करना है और उपर के टार्गेट जो सबसे पहला रहेगा वह 13016 और 13016 क्रोज किया तो 13050 और उसके बाद 13083 और अगर 131023 और तर दिजिदा 13223 पर जाएगी तो 1423 एक्सपैर का एक final target हो सकता है वो भी ज़्यादा से ज़्यादा वैसे option chain के हिसाब से 13083 पर बार बार resistance लेगी निफ्टी अब उसके आगे जो तीसरा स्टोक है वो इंडस बैंक इंडस बैंक ने बहुत अच्छा चार्ट बना रहा है और एक bullish pattern बना रहा है और 855 के पास जितना मिले तो buy करना है जो इसका आपने stop loss लगाना है वो 850 का लगाना है और उपर के target 875 और 883 के रहेंगे और जिन्हों ने अभी तक हमारे free channel को subscribe नहीं किया तो free telegram channel का नीचे लिंक दिया है तो वहाँ से subscribe कीजिए वहाँ पर हम daily nifty bank nifty पर commentary देते हैं dow future के recording और उसके अलावा अगर आपने अभी तक demet account कोई खोलना है तो नीचे angel broking और upstros का जो link दिया है वहाँ से अपना demet account खोले और बीस रपे पर trade इन दोनों के charges है उसके आगे अगर आपने आप नए व्यूर हैं तो please हमारे channel को subscribe कीजिए हमारे channel को like कीजिए और इस video को भी जरूर like कीजिए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को share कीजिए thank you धन्यवाद